आपी बासी दिवस जिन्दाबाद, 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 जिन्दाबा बतादे कि आज पूरे बिशो में हर्सो ल्लास के साथ धुमधाम से बिश्व आदिवासी दिवस मनाया जा रहा है इस दोरान खुटी में भी खुटी जिले के बिभिन आदिवासी संगटनों ने एकता का परीचाई देते हुई खुटी के कचहरी मेंदान में बिश्व आदिवासी दिवस के मौके पर कारेकरम आईजित कर बिश्व आदिवासी दिवस मनाया बताते चले कि आयोजीत इस कारीकरम के मुख्य अतिती के तौर पर खोटी अनुमंडल पतादीकारी जितेंद्रमुंडा कारीकरम में मौजोद रहे खोटी के कारीकरम सुभारम करने से पुर्व विभिन्ना दिवासी संगटनों के लोग खोटी के करम अखणा में जुटे जहां उन्होंने विधी पुर्ण पूजा पाड़ करने के बाद वहां से जुलूस निकाला ये जुलूस खोटी के नीचे चोक से होते हुए उपर चोक होते हुए फिपरा टोली तक गया और फिर पुनाव वापस कचहरी में दन तक आया जहां जुलूस ने कारीकरम में हिस्सा लिया बताते चलें किस दौरान सांस्कृतिक कारीकरम का भी आयोजन किया गया जहां आयोजीत पारंप्रिक सांस्कृतिक कारीकरम में अनुमंडल पतादी कारीजीत अंदर मुंडा ने भी हिस्सा लिया और उन्होंने लोगों के साथ इस नाजगन में हिस्सा लेकर सभी कावाख सुलाब जाई किया साथ ही कारीकरम को समभधित करती हुए उन्होंने आदिवासी दिवस के मौके पर कहीं महत्तो पूर्ण जानकार्या भी उपलम्त कराई जो यह उपस्तित हैं उन्हें भी मेरा जवाब आज ऐसी गड़ी नोव अगस्त इस वादिवासी दिवस के रूप में मनाती हुए हमान लोग एकटे हुए हैं ऐसी परिकलपना क्यों की गई सबसे बड़ी बात एही प्रयाया कि इतने वर्षोबात जो इस धर्ती के निर्मान सी में मत्पुन कड़ी निवाने वाले और वो इस प्रकरती के सरचन करने वाले इस धर्ती की सरचन करने वाले जल जेंगल और जेमीन की सरचन करने वाले आजिवासी को इतने लंबे वर्षोब तक इंतिजार के बात 1994 में सुरपर्थम अमरीका में 200 आधिवासी तो नहीं लेकिन आधिवासी दिवस की परिकलब न की गई और उसने अपने अस्तितों को तुटने भुटने से बचाने के लिए वर्स में एक दिन उपस्तित होकर उस पे चर्चा करने की आवसकता में से उसकी और उपहली बार उसमें आधिवासी दिवस मनाया यहीं बात नहीं रुकी आगे जाने के बाद पहले राश्चंग मना उस राश्चंग ने भी इसकी परिकलबना नहीं कर पाई दुटिय विश्वत के बाद संदित राश्चंग मना उस संदित राश्चंग ने ये परिकलबना की कि विश्व की सभी आदिवासियों को उसकी धर्म, संस्किर्टी अस्तित अस्त्मिता भक और अधिकार की रच्छा के लिए एक ऐसी प्लेटफॉंग बनाये जाए जो पुरे विश्व को एक ही आधायार के रूप में रखा जाए और एक ऐसा दिन चुना जाए जही दिन पुरे विश्वे के लगों को एक आधिवासिद दिवस के रूप में दिया जाए और उसने अपना संकल्प को पारित किया संकल्प की भी संख्या पुचास अबलीक की 214 रखा और यह डिक्लेरेशन दिया कि आज 9 अगस्त के दिन से पुरेवीश्वों में आधिवाजित दिवस मनाई जाएगा नगस्त पुरेवीश्वों में आधिवाजित दिवस मनाया जाता रहा है विश्वाजित दिवस के मोके पर आयो जीत इसकारी करम में जिले भर से आधिवाजित समाज की लोग पहुचे हुए थे इस दोरण दुरगावती ओडिया ने आधिवाजित समाज को लेकर और विश्वाजित दिवस के मोके को लेकर क्या कुछ बताया ज़र सुनिए आधिवाजित दिवस को किस लिया मनाते हैं कब से मनाते आ रहे हैं आधिवाजित दिवस मनाने का क्या मतलब इसके विशा में जन जनम तक हम लोग पहुचाने का प्रयास किया और करीब करीब हम लोग पहुचा सप्रता हो चुकी है और यह आगे भी जारी रहेगा और यह आधिवाजित दिवस के साथ हम लोग प्रकृति पूजे हैं प्रकृति के बीना इस दुनिया में रहना संभाव नहीं है जर जंगल बचाना अबना हग अधिकार अपना सर्ना समाद सर्ना धर हम सर्ना सके कैसाfund बचाएंगे इस पर भी हम लोग भी चारभी मास्क करेंगे यहां आड़ शेतर में हम अधिवासी बहुत पीछे हैं उसकी इसाय में भी आम लोग चरशा करेंगे और सर्ना कोर्ट की मांग आगे भी जारी रहेगा हम जब तक सर्ना कोर्ट नहीं मिलेगा तब तक हम लोग आगे जहां जाना है वहाँ जाने के लिए तो सभी कोई तयार है छुक्त अपने सही चवाल किया तो अब आपने सुना दुर्गावती वडिया ने क्या कुछ बताया बता दें कि इस कारे क्रेम में जिला परिशत के खुटी जिले के अध्यक्ट मसी गुडिया भी मौजूद रहे उन्होंने भी विश्व आदिवासी दिवस को लेकर क्या कुछ बताया जरा सुनिये अधिवासी जो है जो परकृति को बचा सकते हैं तो अभी आपने सुना बीश्व आदिवासी दिवस के मौके पर मसी गुडिया ने क्या कुछ बताया आज के आयोजीत इसकारे क्रम में मुख्य रूप से दुर्गाबती वडिया नरेश्त तिर्की सुगोंद दास मुंडा दुबराश सिंग मुंडा महंदर सिंग मुंडा शंकर सिंग मुंडा बिर्शा ओडिया सईत हजारों लोग मौजूद रहे अधिवसी दिवस जिन्दाबाद, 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 जिन्दाब झाल झाल